साल 2000 में उत्तराखंड राज्य के गठन के बाद से ही उत्तराखंड की राजनीति काफ़ी दिलचस्प रही है। उत्तराखंड में मानो एक पैटर्न सा फॉलो होता है, एक बार कांग्रेस तो एक बार बीजेपी, इस तरीके का सत्ता परिवर्तन उत्तराखंड में देखने को मिलता है। हम सबको पता है कि आगामी 14 फरवरी की तारीख होगी और उत्तराखंड में विधानसभा का चुनाव होगा। और इस बार मौजूदा पार्टी ने, यानी कि सत्तारूढ़ पार्टी बीजेपी ने नारा दे दिया है इस बार 60 पार। लेकिन उत्तराखंड का इतिहास तो कुछ और ही कहता है। जैसा कि उत्तराखंड के इतिहास में पैटर्न रहा है, एक बार कांग्रेस, एक बार बीजेपी, एक बार कांग्रेस, एक बार फिर से बीजेपी। इस बार बीजेपी का नंबर था तो लोगों का कहना है कि अगली बार उत्तराखंड में कांग्रेस सत्ता में आएगी। ऐसा उत्तराखंड विधानसभा का इतिहास रहा है। तो अब सवाल ये उठता है कि क्या भारतीय जनता पार्टी सच में 60 सीट पार कर पाएगी या फिर नहीं। उससे भी बड़ा सवाल उठता है मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी को लेकर। उत्तराखंड में दो बड़े मिथक दिखाई देते हैं। सबसे पहला मिथक है खुद मुख्यमंत्री को लेकर। उत्तराखंड का इतिहास है कि जिस राजनेता ने भी आज तक उत्तराखंड में मुख्यमंत्री रहते हुए इलेक्शन लड़ा है, उसे हार का, पराजय का सामना करना पड़ा है। आपको बता दें कि मौजूदा मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने खटीमा सीट से ही विधानसभा इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया है। पार्टी ने उन्हें खटीमा सीट से उम्मीदवार बनाया है। आपको बता दें कि खटीमा सीट मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की पारंपरिक सीट है। वो यहां से दो बार विधायक रह चुके हैं और यह उनका खटीमा से तीसरी बार का इलेक्शन होगा। तो अब सबसे बड़ा सवाल ये भी उठता है, क्या मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी फिर से खटीमा सीट पर तीसरी बार विधानसभा का चुनाव जीत पाते हैं या फिर नहीं। जैसा कि उत्तराखंड का इतिहास है, उत्तराखंड से जुड़े तमाम मिथक हैं, क्या मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी उन सभी मिथकों को तोड़ पाते हैं या नहीं, ये दूसरा बड़ा सवाल है। आइए एक नज़र डालते हैं उत्तराखंड के इतिहास पर। आपको बता दें कि साल 2002 में उत्तराखंड की विधानसभा का गठन हुआ था। उस समय कांग्रेस ने उत्तराखंड में सरकार बनाई थी। इसके बाद आया साल 2007 और भाजपा उत्तराखंड में सरकार में आई। इसके बाद 2012 में फिर से कांग्रेस पार्टी उत्तराखंड की सत्ता में आई और भाजपा को बड़ी हार का सामना करना पड़ा। आपको बता दें कि उस समय भारतीय जनता पार्टी ने 2012 में नारा दिया था, खंडूरी है ज़रूरी। बीसी खंडूरी उस समय मुख्यमंत्री थे, लेकिन भाजपा को सिर्फ हाथ लगी तो निराशा। इसके बाद हम बात करते हैं साल 2017 की, जहां पर फिर से कांग्रेस को सरकार से बाहर होना पड़ा और भारतीय जनता पार्टी ने उत्तराखंड में सरकार बनाई। अब 2022 के विधानसभा के चुनाव होने हैं। 2022 विधानसभा चुनाव में क्या एक बार कांग्रेस, एक बार भाजपा को जो पैटर्न है वो चलेगा, या फिर इस बार उत्तराखंड से जुड़े ये जो तमाम मिथक हैं, क्या ये मिथक टूटने वाले हैं? इस समय के सबसे बड़े सवाल इन चीज़ों को लेकर हैं। क्या मुख्यमंत्री PUSHKARSINGHDHAMI, ये जो दो बड़े मिथक हैं उत्तराखंड की राजनीति को लेकर, उत्तराखंड की सियासत को लेकर, क्या मुख्यमंत्री PUSHKARSINGHDHAMI इन दोनों मिथकों को तोड़कर एक नया इतिहास उत्तराखंड की राजनीति में जो है एक बड़ा इतिहास बना पाएंगे? ये एक बड़ा सवाल है। दूसरा बड़ा सवाल ये है कि क्या भाजपा जो अपने कामों का गुणगान कर रही है, पाँच साल में जो तमाम विकास कार्य हुए हैं, क्या उसके बलबूते पर भारतीय जनता पार्टी इस बार साठ पार कर पाएगी या फिर एक बार कांग्रेस की सरकार होगी? आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी ने भी इस बार उत्तराखंड में बड़े जोरों शोरों से प्रचार प्रसार शुरू कर दिया है। तो एक बार तीसरी पार्टी भी उत्तराखंड चुनाव में, उत्तराखंड विधानसभा चुनाव में साफ तौर पर मैदान में दिखाई दे रही है। यानी कि इलेक्शन अब त्रिकोणीय हो गया है, भाजपा कांग्रेस नहीं है, भाजपा कांग्रेस और आम आदमी पार्टी, तीन पार्टियां इस बार चुनाव लड़ रही हैं। तो ये बेहद दिलचस्प हो जाता है, बेहद दिलचस्प होगा कि किस कौन सी पार्टी जो है इस बार उत्तराखंड में सत्ता में आएंगी। आपको बता दें कि तारीख होगी 10 मार्च, जब इन सभी सवालों का जवाब उत्तराखंड की जनता के सामने होगा, तभी पता चलेगा कि क्या भारतीय जनता पार्टी और सीएम PUSHKARSINGHDHAMI ये दोनों मिथक तोड़ने में कामयाब रहते हैं या फिर नहीं। अभी के लिए इतना ही। इसी तरह की तमाम जानकारियों के लिए, उत्तराखंड विधानसभा से जुड़ी हुई तमाम जानकारियों के लिए देखते रहिए the Newswala Network। धन्यवाद, शुक्रिया।